हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? मैं आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। आप सभी को राधे राधे। आज की इस वीडियो के माध्यम से हम आप सभी को IEP यानी कि इंडिविजुअल एजुकेशनल प्रोग्राम, जो सिलेबस 2021 में परिवर्तन हुआ है, उसी के हिसाब से हम आपको फ़ाइल कैसे बनाना है उस सभी के बारे में बताएँगे। पर ध्यान रहे, हमने इसलिए इंग्लिश बनाया है क्योंकि ये कोई भी इसको देख सकता है, समझ सकता है। इसमें इंग्लिश का मतलब ये नहीं है कि बहुत बड़ी हाई लैंग्वेज में लिखा गया है, ऐसा नहीं, नॉर्मली लैंग्वेज में लिखा गया है। तो हम अपने वीडियो को शुरू करने से पहले हम सभी से आपसे एक्सपेक्ट करते हैं कि जो वीडियो हमारी देख रहे हैं वो हमारी लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि ये ऐसे जो मटेरियल्स है वो शायद आपको मिल पाएंगे। हम इसलिए जो है स्पेशली बना के आपके लिए तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, तो इसलिए आप लोग हमारी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चलिए हम शुरू करते हैं। IEP के बारे में पहले हम बता देते हैं। IEP जो है किसी भी बच्चों की बनाई जा सकती है, चाहे वो स्पेशल कैटेगरी से हो या नॉर्मल कैटेगरी से हो, क्योंकि IEP का मतलब होता है कि किसी एक विशेष बच्चों के लिए या नॉर्मल बच्चों के लिए बनाई गई विशेष सुविधा को ध्यान में रखते हुए बनाए गए कार्यक्रम को IEP के संदर्भ में कहा जाता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो IEP इस बार सिलेबस में परिवर्तन हुआ है तो उसमें अलग-अलग तीन तरह के बच्चे हैं, उन पे अलग-अलग टॉपिक के हिसाब से कार्य करना होगा। जिसमें सबसे पहले बच्चे आते हैं इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी। तो इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंटल डिसेबिलिटी जो हमारे कोर्स है आईडीडी के, तो उसमें अलग-अलग तरह की विकलांगताओं के बारे में डिस्कस किया गया है, जिसमें हमें केवल तीन बच्चों पर ही कार्य करना है। पहला है आईडी, दूसरा है एसएलडी, तीसरे पे है एएसटी। तीन तरह के बच्चों पे हमें काम करना है। तो सबसे पहले हमने आपको बताया होगा कि जो आईडी वाले बच्चे हैं उनके लिए FACP, basic MR, MDPS checklist use करेंगे। दूसरे नंबर पे आता है एएसटी। एएसटी बच्चों के लिए ISSA चेकलिस्ट जो नाम दिया गया है, ISSA, ईसा, ये ये चेकलिस्ट है, इस पे आपको काम करना होगा। और हम इस वीडियो के माध्यम से केवल इन तीनों का जो हमारा चेकलिस्ट होगा उसका परिचय बताएंगे आप तक। परिचय आप लोग जान जाएंगे तो परिचय से क्या है कि फिर उसके काम कैसे करना है उसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में हम आप तक ज़रूर पहुंचाएंगे। चलिए हम बिना देर किए हुए अपनी बात शुरू करते हैं। तो तीसरे नंबर पे आता है ग्लेड, यानी कि पहला आईडी, दूसरा एस ए एस टी, तीसरे पे एस एल डी। इन तीनों बच्चों पे जो आईपी का कार्य करना होगा उनके लिए अलग-अलग चेकलिस्ट का उपयोग करना होगा। जिन बच्चों को चेकलिस्ट नहीं मिलेगी वो मेरे व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज कर सकते हैं और हम व्हाट्सएप के माध्यम से उनको चेकलिस्ट भी प्रोवाइड कर देंगे। कुछ बच्चों के पास आईडी की चेकलिस्ट होगी, उसमें FACP, basic MR और MDPS तीनों चेकलिस्ट को उपयोग में लाना है, उसी को ध्यान में रखते हुए आगे की ISSA और ग्लेड पे काम करना हो। ग्लेड का मतलब होता है जो जो हम नॉर्मल बच्चों पे काम करते हैं, जैसे उनकी हिंदी, इंग्लिश, मैथ, साइंस वगैरह पढ़ाते हैं, उन सब की जो हम एकेडमिक परफॉर्मेंस होती है उसी के हिसाब से हम IEP बनाते हैं। ISSA के लिए क्या होती है, उसमें हमें ये ध्यान रखना होता है, ISSA सबसे उद्देश्य, सबसे जो मेन पॉइंट होता है ISSA में, जैसे आपसे एग्जामिनर क्वेश्चन किया ISSA क्या है, आपको पता ही नहीं होगा तो आप जवाब नहीं दे पाएंगे। तो ISSA जो चेकलिस्ट होती है वो केवल ऑटिज्म बच्चों पर ही कार्य करती है, तो इसलिए आप लोग ध्यान रहे कि ISSA जो है आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी हो सकती है। जैसा कि हमने यूनिट थर्ड पेपर में है, यूनिट फोर या फिफ्थ है, उसमें हमने आपको पढ़ाया ISSA क्या होती है, उसकी ग्रेडिंग कैसे की जाती है, सारी चीज़ें बताया है। चलिए हम आपको आगे अपनी वीडियो शुरू करते हैं। जैसे ऑन स्क्रीन आपको दिखाई दे रहा है इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी क्या होती है, उसकी यहाँ पे हमने परिभाषा लिखा है, वो भी इंग्लिश में, कि इंग्लिश में है लेकिन हम समझा देते हैं। कह रहा है intellectual disability is presenting in about two or three prescription the presentation. It can be defined as cognitive ability that the markedly, uh, may kindly belong average level and describe uh, ability to adapt to I the environment. यानी कि कह रहे हैं कि जो दो से तीन साल, दो से तीन फॉर्मेट होगी उसमें आपको अलग-अलग तरह से करना होगा, इनकी इन्वायरमेंट पे विशेष ध्यान देना होगा। इसके बारे में लिखा गया है कि आईडी किस क्या होती है, इनके डेवलपमेंटल क्या होती है, ये सारी चीज़ें लिखा गया है। दूसरे नंबर पे आता है उसकी परिभाषा। ए ए एम आर के अनुसार जो आईडी है उसका फुल फॉर्म क्या होगा, इंग्लिश में लिखा है। Mental retardation refer to significantly sub average generally intelligent functioning relating in the association with the concrete impairment in adapting behavior and modify the during developmental period। यानी कि इनके हिसाब से बौद्धिक अक्षमता की परिभाषा क्या होगी इन्होंने लिखवाया है। उस दूसरे में आता है, उन्होंने ही आगे थोड़ा बहुत एक्सप्लेन किया कि I Q की, I Q जो जिस जिन बच्चों की I Q level दस से लेकर के यानी कि टेन टू सेवेंटी के बीच में होता है, तो इस तरह की जिनकी भी I Q होती है वो ये देखा जाता है कि बौद्धिक अक्षमता के अंतर्गत आते हैं। चलिए हम आगे बात करते हैं जनरल इंटेलेक्चुअल फंक्शनिंग, यानी कि जो सामान्य बौद्धिक अक्षमता कार्य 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 क्षमता है उसको कैसे डिफाइन करेंगे उसके बारे में लिखा हुआ है। आप लोग अपने पेपर में ए फोर शीट में बना करके लिख सकते हैं।
अब आगे आते हैं एडॉप्टिव बिहेवियर। एडॉप्टिव बिहेवियर क्या होती है? एडॉप्टिव बिहेवियर के बारे में यहाँ लिखा गया है, आप लोग भी ऐसे बना सकते हैं इसको अपने फाइल में लगाने के लिए, क्योंकि इंग्लिश आज के डेट में फर्स्ट प्रायोरिटी इंग्लिश की है, तो आप लोग ज़रूर लिखिए और जो नहीं समझ में आएगा आप लिखने के बाद मेरे से आप डिस्कस कर सकते हैं, क्योंकि अगर हम इसमें एक्सप्लेन करेंगे तो मेरे हिसाब से वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। मैं नहीं चाहता आपको ज़्यादा समय वीडियो हमारी देखने में लगे, आप लोग अपना काम करिए। उसके बाद कॉजेज ऑफ मेंटल रिटार्डेशन, यानी कि जो मान, मानसिक मंदता है या बौद्धिक अक्षमता है, उसके क्या रीजंस होते हैं, इसके बारे में आपको कॉमन पेपर में पढ़ाया गया था, उन्हीं के हिसाब से इसमें आपको लिखना होगा। जैसा कि जनरल फैक्टर्स क्या होती हैं, chromosome ability, Down syndrome, X syndrome, थ्रेसिन, अलग अलग तरह से जो समस्याएं होती हैं उसी हिसाब से इन बच्चों को मतलब इस टाइप्स में डिवाइड किया गया है। ये सारी चीज़ें आप भी लिख सकते हो अपने नोटबुक में या फाइल बनाने के लिए। उसके बाद प्रीनेटल्स क्या होती है, प्रीनेटल फैक्टर्स क्या होती है, आपको लिखा हुआ दिख रहा है, इसमें आप भी इसको लिख सकते हैं। डिसऑर्डर्स क्या क्या होते हैं इसके बारे में लिखा हुआ है, ये भी आप लिख सकते हैं। उसके बाद आते हैं इंटोसिक्सेंस, इसमें फिजिकल डैमेज एंड डिसऑर्डर्स हैं, ये भी आपको पेज नंबर फोर में लिखा गया है। इसको आप लोग और जैसे कि जैसे आराम से उतार सकते हैं। ध्यान रखें कि स्पेलिंग वगैरह का ध्यान रखें, क्योंकि स्पेलिंग हो सकता है मिस्टेक हो सकती है। बाकी आप लोग कोशिश करिएगा साफ और सुंदर लिखने की। फिर हम बात करते हैं प्रीनेटल फैक्टर्स क्या होती हैं, इसमें जो बाई बर्थ ये वो सारी चीज़ें लिखी गई, ये भी लिख सकते हैं। इसके बाद पोस्ट नेटल फैक्टर्स क्या होती है उसके बारे में यहाँ लिखा गया है। उसके बाद environmental environmental and socio culture factors, यानी कि वातावरणीय और सामाजिक फैक्टर्स क्या होते हैं इसके बारे में लिखा। फिर नेक्स्ट आती है क्लासिफिकेशन ऑफ मेंटल रिटार्डेशन, जैसे माइल्ड, मॉडरेट, सीवियर, इस तरह से जो भी आईक्यू लेवल दी जाती है तो अलग अलग लिखा है। जैसे इसमें माइल्ड की जो आईक्यू लेवल है टेन टू फिफ्टी या सेवेंटी के बीच हो सकता है। अगर इस एरिया इसके बीच आती है तो ये जो माइंड जो आईक्यू लेवल अगर टेन टू सेवेंटी के बीच आती है तो वो बच्चा माइल्ड नहीं, इसने गलत लिखा हुआ है। माइल्ड की जो रेशियो होती है फिफ्टी टू, यहाँ पे I Q लिखा गया है, ना कि टेन है ये, ध्यान रहे आप लोग क्योंकि हमने भी ध्यान नहीं दिया इस बात को। फिफ्टी टू सेवेंटी जो एवरेज होती है अगर वो देखा जाए तो माइल्ड की जो I Q level होती है वो होती है फिफ्टी टू सेवेंटी, और उससे जैसे डाउन होता है जैसे थर्टी फाइव टू फिफ्टी तो मॉडरेट ही केस में आ जाता है।
उसके बाद थर्ड में है बीस से लेकर twenty two thirty five I Q level जिसकी होती है सीवियर के केस में आते हैं। प्रोफाउंड जो बीस से नीचे हो, उन जैसे बीस से नीचे मतलब पाँच, दस, बीस लास्ट तो उससे नीचे प्रोफाउंड लेवल की इसको अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड किया गया जैसे माइल्ड, मॉडरेट, सीवियर, प्रोफाउंड, चार लेवल में डिवाइड किया गया है। इनके साइन और सिम्टम्स क्या होती हैं, यहाँ के लिखा गया है, आप लोग इसको देख करके लिख सकते हैं। ट्रीटमेंट मॉडलिटी क्या होती है, ट्रीटमेंट में देखो बिहेवियर बिहेवियर मैनेजमेंट कर सकते हैं, environmental modify the children development needs and problems, program that speech जैसे स्पीच थेरेपी, फिजियोथेरेपी, और उसके बाद social care, O T P T, ये सारी चीज़ें यूज़ की जा सकती है। इसमें पॉइंट ध्यान रहे, ट्रीटमेंट का बात, ट्रीटमेंट की बात की गई है कि जो एम आर बच्चे होते हैं उनका ट्रीटमेंट कैसे किया जाता है या उनको कैसे मॉडिफाई या रिहेबिलिटेट किया रिहेबिलिटेट किया जा सकता है O T P T S T के माध्यम से, और उनको फैमिली या जो उनके पेरेंट्स हैं उनको गाइड करके कि आप इन बच्चों को इस तरह नहीं ऐसे आप काम कराइए। चलिए हम अब तक पेज नंबर सेवन तक ये था कि आईडी का इंट्रोडक्शन हो गया। अब हम बात करते हैं A S T. A S T का मतलब है autism spectrum disorder. Autism spectrum disorder क्या होती है उसके बारे में आपको हम एक्सप्लेन करवाएंगे। इसमें जो है हमने सबसे पहले बताया हुआ है कि इन बच्चों के लिए ISSA चेकलिस्ट का प्रयोग किया जाता है। जिन मैं दोबारा से कह देता हूँ, जिनको ISSA चेकलिस्ट नहीं पता है वो हमारे यूट्यूब के माध्यम से हमने एक वीडियो बनाई हुई है। वीडियो क्या उसमें लिखा होगा, पेपर जो है पेपर थर्ड ISSA चेकलिस्ट के बारे में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है। दोबारा से आप वीडियो देख सकते हैं जो समझ नहीं आया। तो इस ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर क्या होती है उसके बारे में आप लोग आसानी से इसको लिख सकते हैं, यानी कि verbal communication, non verbal communication, social interactions, imaging, यानी कि हमारे जो चार पॉइंट होती है, जैसे उनका हिंदी में हम बात करें कि वो मौखिक बोलचाल में कमी होती है, आई कांटेक्ट पुअर होती है और सारी चीज़ें होती है, इसमें लिखा नहीं गया। सामाजिक इंटरेक्शंस यानी कि समाज में कोई भी उनको कोई इससे लेना देना नहीं है, उनको अपने से ही मतलब होता है। तो इसलिए ऑटिज्म बच्चे थोड़ी सी जो सोशल डेवलपमेंट होती है उसमें कमी आती है। यहाँ पे फुल फॉर्म लिखा गया A U T A U T I S M, autism. Autism का होता है along every with other, unusual play, toddle and treadle objection, identify to the other people, short short moments and mentions, mostly have the learning disability. यानी कि जो ए एस टी ऑटिज्म है उसका फुल फॉर्म लिखा गया है। आप लोग इसको भी क्वेश्चन में ध्यान से लिख लेना, क्योंकि जो आईपी की फाइल बनेगी तो उसमें आपसे क्वेश्चन किया जा सकता है।
अब इसकी परिभाषा क्या है, परिभाषा लिखा गया है, ये लिख लीजिएगा आप लोग। अब हम आगे बात करते हैं इसके सिम्टम्स क्या हैं। सिम्टम्स भी लिखा हुआ है, आप लोग पढ़ अपना गूगल भी कर लेना और इंग्लिश में भी देख लिखा हुआ है, लिख लेना, जैसे भी बस आपको समझ आना चाहिए। इसके कारण क्या क्या हैं, कॉजेज ऑफ ऑटिज्म, इसको लिखवाया होगा राजकुमार सर ने, उसको भी आप लिख सकते हैं, जरूरी नहीं इंग्लिश में ही हो। अब इसमें हमने हेडिंग ऑटिज्म ट्रेड ट्रेड बनाया गया, इसमें लेके आया lack of significations, lack of communication, lack of flexibility, यानी कि ना समाजीकरण में कमी, संप्रेषण में कमी और लचीलेपन में कमी। फ्लेक्सिबिलिटी के मतलब होता है लचीलापन, यानी कि हर एक स्थिति में अपने आप को परिवर्तित करना। ऑटिस्टिक बच्चे इस तरह से सबसे ज़्यादा परिवर्तन होता है क्योंकि उनकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि अगर वो अपने कहीं दूसरी जगह जा रहे हैं तो अपने आप को कंफर्ट नहीं फील करते हैं, इसलिए वो कोशिश करते हैं कि हम उनको कहीं लेना जाए, कहीं दूसरी जगह परिवर्तित ना किया जाए, उससे उनकी वो हेजिटेट हो जाते हैं। तो ये ग्राफ आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट है, आप ध्यान रहें। कॉमन कैरेक्टर्स इन एएसडी, यानी कि जो एएसडी बच्चे होते हैं उनके कैरेक्टर्स की हिंदी क्या होती है आप लोग देख लीजिएगा। उसमें अलग अलग पॉइंट देखिए, जैसे लिखा के ना, poor eye contact may be not different between strong and the other seven every day seen every one. उसके बाद आगे कह रहे हैं मे हैव द, चलो ठीक है हम इसको पूरा नहीं पढ़ेंगे, आप लोग देख के लिख लीजिएगा कि ऑटिस्टिक बच्चों में इतनी सारी कमियाँ आ जाती है। ट्रीटमेंट ऑफ ऑटिज्म बच्चों, यानी कि जो एएसडी बच्चे होते हैं उनको हम ट्रीटमेंट या उन पे कार्य कैसे कर सकते हैं उसके बारे में दिया गया। पहला है बिहेवियरल इंटरेक्शन इंटरवेंशन, इनकी जो समस्या है, जो ऑटिस्टिक बच्चों की समस्या होती है उसको आप कैसे परिवर्तन कर सकते हैं, पहले पॉइंट से। सेंसरी, सेंसरी के माध्यम यानी कि और डाइट के माध्यम से, यानी कि उनको खान पान का विशेष ध्यान रखा, उसके बाद विटामिन थेरेपी, ये सारी चीज़ें चार प्रोवाइड की जाती हैं। पहला है बिहेवियर इंटरवेंशन, उसके बाद सेंसरी, उसके बाद डाइट, उसके बाद विटामिन्स। तो इन सात चारों, यानी कि इसका मतलब हुआ कि उनकी बिहेवियर थेरेपी दी जाती है। बिहेवियर थेरेपी में आती है कि जो ऑटिस्टिक बच्चे होते हैं कि उनको हर, उनको उनकी तरह से समझना होगा नॉर्मल बच्चों के साथ जोड़ करके। दूसरे में आता है सेंसरी, तो उनको ठंडे गर्म की या उनके एनवायरनमेंट में परिवर्तन होता है तो उनको समझाने की आवश्यकता होती है, नहीं कि आप अगर ओरली वो एक दो बार में शायद वो समझ पाएँ, तो आपको ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता होती है। वैसे उनकी आई क्यू लेवल अच्छी होती है तो हमारी बात को आसानी से समझ जाते हैं, तो आप लोगों को पेशेंस रखने की भी आवश्यकता होती है। उसके बाद डाइट, डाइट का मतलब है तो इन बच्चों के लिए जो खान पान होता है उससे विशेष ध्यान रखी जाती है। रीज़न ये है कि इनकी जो आई क्यू लेवल है नॉर्मल व्यक्ति की तरह होती है, तो आप लोग कोशिश करें इनके ज़्यादा विटामिन की चीज़ें थोड़ी कम खिलाएँ, इस तरह से लाइक दैट ग्लूकोज या ये सब चीज़ें से थोड़ी कम ही खिलाएँ। लास्ट में आते हैं विटामिन थेरेपी। विटामिन थेरेपी में कह रहे हैं कि इनमें क्या होती है कि जो Parents have the refer to have prior B sixteen magnesium and the D S M offer the with good and spectrum rest. यानी कि अगर इनके खाने पीने के भी ध्यान रखेंगे, इनको किस तरह से मैनेज करना होगा, अगर पेरेंट्स ध्यान रखेंगे तो इनमें ज़्यादा समस्या आने की संभावनाएँ कम रहती हैं। चलिए ये बात थी ई एस टी की। अब बात होती सॉरी ऑटिज्म की थी, हाँ सॉरी हाँ ऑटिज्म हो गया। उसके बाद आके लर्निंग डिसेबिलिटी क्या होती है, स्पेसिफिक लर्निंग डिसेबिलिटी, जो पहले नाम था एल डी, अब उसका नाम परिवर्तन होकर के हो गया है S L D, specific learning disability. Specific learning disability के बारे में हम आपको थोड़ा अवेयर कर देते हैं, शायद आपने पढ़ा भी होगा कि स्पेसिफिक लर्निंग डिसेबिलिटी क्या होती है। यह एक ऐसी अक्षमता, इसको कहते हैं अक्षमता या विकृति कह सकते हैं, जो इस प्रकार से हो कि अगर हम कुछ उनको पढ़ा रहे हैं या सिखा रहे हैं तो उनको थोड़ी देरी से समझ आए, या उनको लिखने की जो स्टाइल, इसमें चार तरह की, चार या पांच तरह के जैसे लर्निंग डिसेबिलिटी में अलग-अलग तरह से डिसेबिलिटी को एक्सप्लेन किया गया है, जैसे गणितीय विकार, भाषा विकार, कौशल विकास, इस तरह से गणितीय विकार, कौशल विकार, इस तरह से अलग अलग आते हैं ना। लर्निंग डिसेबिलिटी, डिस्कैलकुलिया, डिस्ग्राफिया, डिस्फेसिया और अफेजिया, इस तरह से अलग अलग डिसेबिलिटी के केस में आते हैं। इसमें सबसे पहले इनके परिचय लिखा गया है, आप लोग परिचय ध्यान से लिख लीजिए। उसके बाद ideal definition of S L D, S L D की डेफिनेशन यहाँ नीचे लिखा गया है, आप लोग पढ़ सकते हैं। इसमें सीधा सीधा है कि जो हम इसकी परिभाषा हिंदी में भी आपको बता देते हैं कि S L D specific learning disability का मतलब होता है ऐसे व्यक्ति जो लिखने, पढ़ने, बोलने में थोड़ी डिले की संभावनाएं दिखाई दे, या लिखने में जैसे हमने वो एल लिख रहे हैं तो एल को वो दूसरी साइड में, जैसे एल को सीधे ऊपर से सीधा लेके एम को वो डब्लू समझे, तो इस तरह से उनकी जो कन्फ्यूज़न होती है, इस तरह की जो समस्याएं आती हैं वो ज़्यादातर एस एल डी वाले बच्चों में ही आती है। तो इनकी परिभाषा आप लोग देख के लिख सकते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ एल डी, यानी कि इनके हम वर्गीकरण किस प्रकार से कर सकते हैं। एक नंबर, दो नंबर लिखा हुआ है। सबसे हमने बताया ना डिस्कैलकुलिया, डिसग्राफिया, डिसलेक्सिया, ये तीन है। चौथा में नॉन वर्बल लर्निंग डिसेबिलिटी, पांचवा में oral written language disorder, specific learning disability. तो इस तरह से जो डिसऑर्डर्स हैं उसके बारे में लिखा गया है। उसके बाद नेक्स्ट आता है कैरेक्टर्स ऑफ लर्निंग डिसेबिलिटी, इनकी हम क्लासिफिकेशन किस तरह से, जैसे एस एल डी में डिसलेक्सिया, डिसग्राफिया, डिस्फेसिया है, उसके बारे में एक एक करके आपको लिखना होगा। इनकी बिहेवियर मॉडिफिकेशन क्या कैसे कर सकते हैं, इनमें हम परिवर्तन कैसे ला सकते हैं, इस सारे के बारे में आपको लिखा गया है। आप लोग ध्यान से धीरे धीरे करके लिखेंगे, जो समझ नहीं आएगा आप कमेंट के माध्यम से मेरे से क्वेश्चन कर सकते हैं, हम जवाब देने की कोशिश कर कोशिश पूरी करेंगे। इनकी टेलेंस क्या होती है, ये सारी चीज़ें लिखा गया है। काजेज ऑफ लर्निंग डिसेबिलिटी, यानी कि इन बच्चों में जो इस तरह समस्या होती क्यों होती है, इसका रीज़न क्या है उसके बारे में, जैसे हेरिडिटी, कॉम्प्लिकेशंस, उसके बाद अलग अलग पॉइंट लिखे गए हैं, आप लोग देख लीजिए क्योंकि वीडियो हमारी बहुत लंबी आ रही है तो इसलिए हमने चाह रहे ज़्यादा समय लगे। उसके बाद who conduct conducting learning disability test, उन जो लर्निंग डिसेबिलिटी टेस्ट होती है उसको हम कैसे करते हैं देखिए, और इसमें लिखा गया फास्ट टेस्ट होती है। इम्प्लीमेंटेशन ऑफ इसके education, speech, language, audiology and psychology. तो इन सब के बारे से हमें पता लगता है कि इन बच्चों में इस तरह से समस्या आई है तो इनमें क्या क्या चीज़ें आप परिवर्तन कर सकते हैं, इसमें क्या क्या टूल्स यूज की जाती है उसके बारे में यहाँ आगे लिखा गया है। जो इंटेलिजेंस यानी बुद्धि का टेस्ट, बौद्धिक बुद्धि लब्धि का टेस्ट, इसमें क्या होती है, विप से शामिल होता है, वी से डब्ल्यू एस आई है, W S I, W I S C, W S I, इस तरह से अलग अलग चेकलिस्ट का उपयोग किया गया है। तो आप लोग ध्यान से ध्यान से इस इन सब बातों को रखना कि आपकी इंट्रोडक्शन तीनों की लिखवा दिया है। इनमें जैसे कि इससे पहले आपने आईपी के परिचय लिखा था, इससे पहले आप सभी लोगों ने फाइल बनाई थी तो इसमें सात या आठ पेज की आईपी बनाई थी, तो उसी को ध्यान में रखते हुए आपको ये वीडियो हमने इसलिए शूट किया कि इन तीनों का परिचय लिखेंगे। आईपी का परिचय लिखते हैं, आईपी क्या होती है। अब इसमें तीन तरह की विकलांगताएँ हैं या दिव्यांगताएँ हैं, सॉरी विकलांग दिव्या दिव्यांगता इनका नाम है, दिव्यांग ना कि विकलांग। अब आप लोग ध्यान नहीं, इन सब चीज़ों सेंटेंस का भी ध्यान रखें कि जब आप कोई भी इस तरह से सेंटेंस लिखें और बोलें तो आप कोशिश करें कि उसको अच्छे नाम लें। दूसरा ये है कि इनके तीनों का परिचय हमने इस वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचाने की कोशिश किया है, तो आप सभी लोग ध्यान से इन सबको लिख लेना। उसके बाद कि नेक्स्ट वीडियो में आपकी हम एक एक करके एक्सप्लेन कर देंगे उसके आगे कैसे कार्य किया जाता है, जैसे ISSA पे कैसे हम कार्य करते हैं, और दूसरा आता है ISSA, उसके बाद इससे पहले हमने आप सभी को ये बता चुका हूँ कि F S C P, M D P S, basic M R, इन पे काम कैसे कर किया जाता है या बच्चों पे हम इसको असेसमेंट में कैसे यूज़ करते हैं, ये सारी चीज़ें हमने आपको पहले ही क्लियर कर चुका हूँ। रही बात ग्लैट की, ग्लैट भी आप हम एक दो दिन में आप तक उसके बारे में भी आपको बता देंगे। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, आप हमारी वीडियो को देखें, कोशिश करना कि ये वीडियो हमारी सभी लोग लाइक ज़रूर करना, क्योंकि लाइक से हमें मोटिवेशन मिलती है। चलिए फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक सभी को।